वो तस्वीर भी दिखाई एरपोर्ट की तस्वीरे जहां पर राहूल अपनी मा और अपनी बहन के साथ पहुचे थे यानि की सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी उनके साथी साथी कॉंग्रेस के वरिश्ट निताओ का एक पूरा हुजूम भी इन सब के साथ था आज जिंतवार घुशित क्या तो दूसरी तरफ लकातार अब राहूल गांधी पर हमले हो रहे हैं प्रणार मंत्री मोधी से लेकर अमिशा से लेकर तमाम बड़े नेता बीजेपी के यही कह रहे हैं कि राहूल मैदान छोड़कर भग कड़े हुए भाग तो वो बहुत पहले ग होगी सवा बारा बजे का वक्त दिया क्या है और पहुँच जाएंगे कलेक्टरेट राहूल गांधी आज तीन बड़े ऐसे नाम हैं जो आज अपना नामांकन ताकिल करने वाले हैं के यल शर्मा राहूल गांधी और इसके अलाबा जो आपोजिशन में खड़े हैं स्मृत आज पहुचेंगे अपना नॉमिनेशन ताकिल करने के लिए तो राय बरेली का रण बेहर दिल्चस्प होगा लेकिन अगर अमेठी से राहूल गादी खड़े होते तो शायद ये रण और दिल्चस्प होता लेकिन कॉंग्रेस का कहना है कि हमने जो गोशना की है वो हमारी रणीती है उसी आथार पर हमने अपने प्रत्याश्यों के नाम आमेठी और राय बरेली से खड़े खिये हैं बादशित करने के लिए और देखे कुछ देर में राय बरेली में राहूल का नामांकन होने वाला है आमेठी से हमें शुक्ला हमारे साथ जोड़ गए हैं और साथी साथ राय बरेली से हमारे साथ उमेश्रिवास्तव जोड़ गए हैं पहरे चलेंगे आमेठ के पास हमें तो ओवर टियू और वहाँ पर किस तरह के हल चल है। पता चला कि मेठी से किशोरिलाल शर्मा और राहूल गांधी आ रहे हैं राईवरली इसलिए हम जिला कलेक्टेट के बाहर इस वक्त मौझूद है यहीं पर राहूल गांधी को आना है। की आखरी तारीक है और कॉंग्रेस पार्टी ने आखरी दिन तक सस्पेंस बनाये रखा कि राईवरली से और अमेठी से प्रित्याशी होगा कौन। कल सुबा से खबरे छंचन कर सामने आ रही थी और पता चल रहा था कि राहूल और प्यंका के नाम का अनाउंस्मेंट हो सकता है और देर रात ये खबर सामने आई कि अब ये पक्का हो गया है कि राहुल गांधी एक बार फिट से मेठी लोट रहे है लेगिन रात हुई सभी लोगों ने गहरी नीन दी सुबा जब सबकी आँख खुली तो पता चला कि कॉंग्रेस पार्टी ने सर्प्राइस दे दिया अब राहुल अमेठी नहीं जाएंगे बलकि सोनिया गांधी की परंपरागत सीट राइवरेली को परंपरागत सीट क्यूं कहा जाता है ये समझना भी बहुत जरूरी हो जाता है आजादी के बाद 20 बार लोग सभा का चुना हुआ है और 17 बार कॉंग्रेस पार्टी ने इस सीट पर जीत दर्च की है 2004 से लगातार सोनिया गांधी सीट से सांसद है अब चुकि और आज सभा चली गई है तो एक प्रकार से का जा रहा है कि आपचारिक तोर पर अपनी विरास्त ताज में ट्रांसफर कर रही है राहूल गांधी को और इसी क्रम में राहूल गांधी आज यहां पर नॉमिनेशन के कारकरता आमने सामने हो गए और हंगामा देखने को मिला है राइबरेली में जहां पर आज नॉमिनेशन फाइल किये जा रहे हैं क्योंकि आखिरी दिन है नॉमिनेशन का ऐसे में राइबरेली में हंगामा देखने को मिला समाजवादी पार्टी और बीजेपी के कारकरता के बीच हंगामा देखने को मिला के उमेश श्री वास्ताव हमारे सयोगी वहीं पर मौजूद ने लगातार उमेश क्या वज़त ही हंगामे के पीछे और अभी क्या स्थिती है कि अभी शांती की सिती है क्योंकि जहांपर कॉंग्रेस के प्रत्याशी राहूल गांदी को आति लिए गेंगे कॉंग्रेस के कारियाले पर मौजूद हूं और यहां की तस्वीर आप देखिए कि किस तरह से यहां तमाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस के जंडे नजर आ रहे हैं लोगों का हुजूम नजर आ रहा है जोश उस्ताव उमंग के साथ कारिकर्टा यहां पहुंच रहे हैं और राहूल गांधी के स्वागत को बेताब नजर आते हैं राहूल गांधी दस से पंद्रा मिनट के भीतर यहां पहुंचने वाले हैं क्या महिलाएं क्या पुरुष सभी यहां पहुंचे हुए हैं कारिकर्टा यहां पहुंचे हुए हैं और सभी हातों में जंडा लिये हुए हैं पंजय के निशान वाला जंडा लिये हुए हैं राहूल गांधी की तफ्वीर वाला जंडा कई यह यहां पर कोई दो तरफा लड़ाई नहीं यहां पर एक तरफा रहाई है रहूल गांदी की जीत कि जमाल जब तो जाएगी जो वह कहते हैं यहां पर कमल खिलेगा कमल यहां से मिलकुल मुर्जा जाएगा नामों निशान नहीं और भाजपा का जो भेस्टाचार का मुद्दा वो आजकल भेस्टाचार के खिलाब ना लड़के वो भारती जनता पार्टी नहीं रहे गई है वो भेस्ट जन पनाह गाह पार्टी बन गई है आजकल मोदी जी केवल जो जुबाउं जे बात कर लेके हैं कौन सा ना रहा आया स्वभाविक है ये नारा स्वभावी के राहूल गांधी के राइबरिली में इंट्री उनकी मौजूद्गी बहुत स्वभाविक है उत्सा लिगी ने हंगामा किस बात को लेकर हुआ है ये जानने के कोशिश करिए जानने के राहूल गांधी नारा स्वभावी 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 के राहूल गांधी नारा और आमित सबसे बड़ी बात ये है कि हल्ला अंगावा जरूर हुआ है अग बीजेपी के जो प्रत्यार्शी हैं वो भी अपना नामांकन दाखिल करने वाले हैं और कॉंग्रेस के राहूल गांधी भी अपना नामांकन दाखिल करने वाले हैं ऐसे में शोर तो बनता है लेकिन सवाल लगातार पूछा जा रहा है बीजेपी की तरफ से कि आखिर अमेठी क्यों छोड़नी पड़ी और एक सुरक्षित सीट कॉंग्रेस की जो मानी जाती है राइबरिली उसे क्यों चुनना पड़ा तो इस वक्त कॉंग्रेस जरूर बैकफुट पर है लेकिन कारिकरता हुम कि अमेठी लोटेंगे राहुल गांधी कल तक यह चर्चा थी आज यह जब पता चला कि नहीं वह मेठी नहीं आ रहे हैं तो जाहिर से बात है कि बीजेपी को आटाइक करने का एक और मौका मिल गया और लगातार अनुराख ठाकूर की तरफ से बीजेपी की तमाम बड़े हैं थोड़ा समझाइए बताई कि हंगामा क्यूं हुआ कि लोगों के बीच में हुआ क्या परिसितियां बन गई ऐसी कि यहां देखिए यहां शोर बहुत है जितना मैं आपको सुन पा रहा हूं मिश्चु तोर पर कांग्रेस कारिकरताओं का जोश हाई है राइबरेनी की सीट कांग्रेस की प्रंपलागत की कही जाती है और यह जोश आप देखिए किस तरह से कारिकरता यहां पर जोश के हो रहा है कुछी छणोबाद नमांकर होने जा रहा है राइबरेली से वह लड़ने जा रहा है आखिरकार मन की मुराद पूरी हो गई आप लोगी हो गई और राहूल गादी कम तक हैं पांच लाग गोटों से ज्यादा से जीतने जा रहा है और इंडिया में यह पहें यह ग इंडिया गणवंधन में जो इंडिया गणवंधन के उनका स्वागात से सामंजस है राहूल गांधी इस देश में राइबरेली जनपद से पहली वार चुनाव लड़न है अतिहासिक जीत दर्ज होगी राहूल गांधी के नेतत्त्तों में देश का प्रधान मंत्री बनेग इंडिया गणवंधन जिन्दा राध अफ्लेश यादो जायेगी इंडिया गणवंधन की सरकार बनने जा रही है प्लेश यादो जिन्दा भाध राहूल गांधी जिन्दाबाद तो देख रहे हैं आपके से यह जोशाई हैं दूसरी तरफ की तस्वीरे भी दिखाएए इस तरह से जहां जहां तक निजा जा रही है वहां वहां तक कॉंग्रेस के कारिकरता कमाज भावी पार्टी के कारिकरता यहां पहुंचे हुए हैं और सब अपनी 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 अवा तो पी लगाए हुए हैं और यहां पर लगातार महिडा है मैडम क्या कहेंगे आप कितना खूश हैं कितना उस्ताहित हैं पिर राएबिल अपनी तुना लड़ेस के संसर जो यहां पर लोक तंत्र है जो संभिधान हमारा बदल रहा हम लोग जीत कर संभिधान बदलने नहीं देंगे और तोड़ देंगे और भाजपा को जीतने नहीं देंगे जोश से लबरेज दिखाए दे रहे हैं कॉंग्रिसी कार्यकरता और सबसे